जय हिंद दोस्तों। दोस्तों मुस्कुराइए, आप एजुकेशन Your Future चैनल पर हैं। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं प्रश्नावली थ्री के आई का पार्ट टू। यहां पे आप डाल दीजिए पार्ट टू, क्योंकि मैंने पार्ट वन यहां करा दिया है। पार्ट वन में मैंने आपको क्वेश्चन नंबर फाइव तक बता दिया है। अब मैं आपको बताने वाला हूं पार्ट नंबर टू प्रश्नावली थ्री के आई का, और यहां पे मैं बताऊंगा क्वेश्चन नंबर सिक्स से, ठीक है। तो चलिए हम क्वेश्चन नंबर सिक्स से देख लेते हैं। इसमें बोला है सिद्ध कीजिए। जब भी सिद्ध करने की बात की जाती है तो हम लेफ्ट हैंड साइड से क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन को पहले आप पढ़ जाइए। यहां पर है कॉस अल्फा कॉस सिक्स यानी 60 डिग्री माइनस अल्फा और into cos 60 degree plus alpha equal to one by four cos three alpha. ये आपको मतलब बाएं पक्ष को लेकर दाएं पक्ष लाना है। तो चलिए हम लेफ्ट हैंड साइड से इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा ध्यान दीजिए, थोड़ा कॉमन सेंस लगाना होगा। अगर देखें यहाँ पे तो यहाँ पे 60 अंश एक बार प्लस में है और एक बार 60 अंश माइनस में है। ये कहीं ना कहीं से एक दूसरे से कटेंगे, जरूर कटेंगे, क्योंकि हमें ये सब नहीं लाना है, लाना है थ्री अल्फा। तो कैसे आएगा थ्री अल्फा, चलिए हम यहाँ पे आपको बताते हैं। सबसे पहले आप करिए one by two into two से गुणा। जैसे भी इसके पहले आप सवाल को हल कर रहे थे उसी तरीके से यहां भी सवाल को हल किया जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले आप कर्तव्य, आपका कर्तव्य होगा कि लेफ्ट हैंड साइड में जो दिया उसको आप लिख लीजिए। तो यहां पर क्या है कॉस अल्फा, तो कॉस अल्फा इंटू मैंने क्या होता है one by two into two से क्या करना होगा, गुणा करना होगा, क्योंकि टू से टू कटेगा फिर वही बचेगा। और इधर क्या हो जा रहा है कॉस साठ अंश minus alpha into cos of साठ अंश प्लस अल्फा। ये तो रहा यहां तक का सॉल्व। अब वन बाई टू को अगर हम बाहर कर लें और कॉस अल्फा को भी हम बाहर कर लें तो बच क्या रहा है टू कॉस, ध्यान दीजिए two cos sixty degree minus alpha into cos sixty degree plus alpha. ये क्वेश्चन आपका समझ में आ रहा है यहां तक कैसे सॉल्व हो रहा है। अब देखिए दोस्तों यहां पे two cos A into cos B, तो two cos A cos B बराबर होता है cos A plus B into cos A minus B. चले नहीं पता फार्मूला तो हम यहां पे लिख देते हैं two cos A into cos B equal to cos A plus B into cos यहां पे हो जाएगा ए माइनस बी, और यहां पे कर दीजिएगा प्लस, क्योंकि यहां पे इंटू था तो यहां पे हो जाता है प्लस, ठीक है। तो चलिए हम लिखते हैं यहाँ पे one by two cos alpha, और यहां पे इसको जब तोड़ेंगे तो कॉस ए प्लस बी, तो कॉस ए प्लस बी यानी ए प्लस बी का मतलब साठ अंश माइनस ए, फिर प्लस बी का मतलब साठ अंश प्लस ओ, अल्फा है, सॉरी ए नहीं है अल्फा है, और ये ए हो गया, ये क्या हो गया बी का, ठीक है। फिर प्लस कॉस क्या लिखोगे, ए, ए की जगह पर 60 अंश माइनस अल्फा, फिर माइनस बी, बी की जब अंदर गुणा हो जाएगा तो 60 अंश माइनस अल्फा, और ब्रैकेट को कर दीजिएगा यहाँ पे बंद। चलिए वन बाई टू है तो वन बाई टू लिखिए, फिर कॉस अल्फा है तो कॉस अल्फा लिखिए, ठीक है। ब्रैकेट में आप देखेंगे यहाँ पे अल्फा से अल्फा कट जा रहा है, 60 60 कितना हो जाएगा 120 अंश, तो कॉस 120 अंश प्लस यहां पर देखेंगे 60 से 60 कट जाएगा, बचेगा alpha alpha minus two alpha, तो यहां पे लिख दीजिए cos minus two alpha, bracket कर दीजिएगा आप बंद। अब वन बाई टू है तो वन बाई टू लिखिए यहाँ पे, फिर कॉस अल्फा कॉस अल्फा लिखिए, और यहां पर आपको पता है कॉस 120 अंश का मान होता है माइनस एक बटे दो, और प्लस यहां पे आपको पता है कि कॉस के साथ अगर कोण माइनस में है, थीटा माइनस में है तो माइनस हट जाता है, तो सिर्फ बचेगा यहाँ पे कॉस टू अल्फा, ब्रैकेट कर दीजिए बंद। अब कहिए कॉस अल्फा का अंदर गुणा, तो यहाँ पे one by two cos alpha का अंदर जो गुणा होगा तो यहाँ माइनस है तो क्या लग जाएगा माइनस, और फिर क्या हो जाएगा दोस्तों प्लस, और यहाँ पे बाई में टू हो जाएगा क्योंकि कॉस अल्फा का वन में गुणा होगा तो कॉस अल्फा ही आएगा, माइनस है तो माइनस लगा दिया, नीचे टू है टू लगा दिया, प्लस क्या हो जाएगा कॉस अल्फा का इधर भी गुणा होगा तो क्या हो जाएगा cos two alpha into cos alpha, bracket कर दीजिए बंद। अब टू का इधर गुणा कर दीजिए तो वन बाई टू, फिर माइनस इधर क्या है कॉस अल्फा प्लस टू का इधर गुणा होगा तो two cos two alpha into cos क्या अल्फा, तो यहां भी फार्मूला बन गया टू कॉस ए अल्फा है, ध्यान दीजिएगा टू कॉस टू ए और कॉस बी। तो यहाँ पे देखिए जब इस तरीके से होगा तो फिर फार्मूले में टूटेगा, तो फार्मूला क्या हो जाएगा वन बाई टू, फिर क्या होगा यहाँ माइनस कॉस अल्फा है तो इसको आप ऐसे लिखो प्लस, अब इसके आगे फिर फार्मूला लग जाए क्योंकि two A cos A cos B के रूप में बन गया, तो कॉस ए, ए क्या हो जाएगा कॉस ए प्लस बी, तो यहाँ पे लिखेंगे कॉस ए, ए की जगह पर टू अल्फा प्लस बी की जगह पर अल्फा, ठीक है। फिर क्या लिखोगे आप प्लस, तो प्लस लिखो, फिर कॉस ए माइनस बी, तो ए की जगह पर टू अल्फा माइनस बी की जगह पर अल्फा, ब्रैकेट कर दीजिए आप बंद, ठीक है। चलिए ये तो आपका हो गया फार्मूला। फार्मूला आप लिखना चाहे तो लिख लीजिएगा, यहाँ पे फार्मूला है आपका। अब करेंगे क्या, यहाँ पे आगे सॉल्व कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो देखिए कॉस अल्फा यहाँ पे है, इसे जो है उसको लिखते चलिए वन बाई टू ब्रैकेट में बचेगा आपका माइनस कॉस अल्फा, तो यहाँ पे लिखिए माइनस कॉस अल्फा, ठीक है। उसके बाद प्लस है तो प्लस लिखिए, फिर देखिए टू अल्फा और अल्फा जुड़ के कितना हो जाएगा कॉस थ्री अल्फा, ठीक है। उसके बाद प्लस यहाँ पे क्या है ध्यान दीजिए, प्लस टू अल्फा में से एक अल्फा घटेगा तो बचेगा कितना कॉस अल्फा, और ब्रैकेट कर दीजिए बंद, तो कॉस अल्फा से कॉस अल्फा कट जाए क्योंकि ये प्लस में है ये माइनस में है। और नीचे एक बात और कमी हुई है दोस्तों, जब यहां से दो का पूरा गुणा हुआ तो यहाँ पे बटे में दो भी आता, ये तो छूट ही गया, और पूरे बटे में दो आएगा, दो दूनी कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, यहाँ पे चार कर दीजिएगा और यहाँ पर भी चार कर दीजिएगा, ठीक है।
क्लियर हो गया, क्योंकि जो क्रॉस गुणा करेंगे तो पूरे के बटे हो जाएगा, तो पूरे के बटे यहाँ पे आपको लिख देना है, तो पूरे के बटे दो से दो गुणा होगा चार हो जाएगा और यहाँ भी चार हो जाएगा, ठीक है। अब करना क्या, ध्यान दीजिए, वन बाई फोर हो गया और यहाँ पे क्या हो जाएगा, कॉस थ्री अल्फा है तो थ्री अल्फा आप लिख दीजिएगा, ठीक है। तो लाना कितना था, one by four cos three alpha, तो one by four cos three alpha, ये आपका हो गया राइट हैंड साइड, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करता हूं आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। आप ले लीजिए इसका स्क्रीन शॉट। तो दोस्तों समझ में आ गया है, अभी तक आपको नहीं समझ में आया हो तो मुझे कमेंट में बता दीजिएगा। और हाँ दोस्तों, वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक करके मुझे कमेंट करिए कि आपको समझ में आ गया है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवन। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें भी आपको सिद्ध करना है, सिद्ध करना है लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड को, ठीक है। तो क्वेश्चन दे रखा है आपका cos six x equal to thirty two cos power six x minus forty eight cos power four x plus eighteen cos power two x minus one. ये आपको प्रूव्ड करना है। ये आपका क्या है, दायां पक्ष, ये है आपका बायां पक्ष। तो बायां पक्ष यानी लेफ्ट हैंड साइड से हम सॉल्व करेंगे, राइट हैंड साइड को प्रूव्ड करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लेफ्ट हैंड साइड को लिख लेते हैं। तो यहां पर है कितना, कॉस सिक्स एक्स, ठीक है, क्या है, कॉस सिक्स एक्स। और जो कॉस सिक्स एक्स है उसको हम लिख सकते हैं कॉस, सॉरी यहां पे सिक्स लिखा जा रहा है बार बार, कॉस क्या थ्री इंटू टू एक्स लिख सकते नहीं लिख सकते, तीन दूनी कितना हो जाएगा, छह एक्स हो जाएगा। और जो छह एक्स यहाँ पे टू एक्स है इसी को मान लीजिए, तो आप लिखिए यहाँ पे माना क्या टू एक्स बराबर ए, तो जब ए हो जाएगा तो यहां पर क्या हो जाएगा, क्वेश्चन को देखो आसान बनाया जा रहा है, ठीक है, क्योंकि हमें यहां पर बहुत लंबा प्रूव्ड करना है और लंबा प्रूव्ड करने के लिए क्या करें, पहले क्वेश्चन को आसान बनाइए, ताकि शुरू में जब आसान लगेगा ना तो आगे बस सिर्फ मान को रख देंगे, मान आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो कॉस यहाँ पे कितना है, थ्री इंटू टू एक्स, तो यहाँ पे टू एक्स लिखिए, टू एक्स बराबर ए मान लीजिए, तो क्या हो जाएगा, कॉस थ्री पहले से था और ए हो गया। अब हम कॉस थ्री ए को क्या लिख सकते हैं, cos two A plus A लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते। अब कॉस ए प्लस बी का फार्मूला बन गया, आपको पता होगा कॉस ए प्लस बी बराबर होता है कॉस ए कॉस बी, ठीक है, cos A cos B minus sine A into sine B. ये क्या होता है formula cos A cos plus B का। तो यहां पर हम लिखेंगे कॉस, अब देखिए cos two A plus A, इसकी जगह पर हम लिख सकते हैं कॉस ए, ए की जगह पर टू ए, ठीक है, फिर इंटू कॉस बी, बी की जगह पर ए, तो आप ए लिखिए, फिर माइनस साइन क्या लिखोगे ए, ए की जगह पर टू ए, फिर इंटू साइन बी, बी की जगह पर ए, तो यहां पे आप लिख दीजिए ए। अब देखिए सिंपल हो गया, कॉस टू ए, आपको पता होगा कॉस टू ए बराबर होता है, मैं फार्मूला लिख देता हूं two cos square A minus one, तो इसकी जगह पर आप लिखिए two cos square A minus one, और बगल में क्या दिख रहा है आपको कॉस ए, फिर माइनस साइन टू ए। आपको फार्मूला पता होगा, सब लिखा दिया गया, नहीं लिखा गया तो यहां देखिए टू साइन ए इंटू क्या होता है, कॉस ए। तो यहां पर आप लिखेंगे two sine A into cos A, ठीक है। उसके बाद फिर क्या है, साइन ए, तो आप लिख दीजिए। अब आपको पता है कॉस ए का अंदर गुणा कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, टू कॉस क्यूब ए, क्योंकि स्क्वायर यहाँ पे है, कॉस ए का अंदर गुणा होगा तो क्यूब में हो जाएगा, फिर माइनस वन का कॉस ए में होगा तो कॉस ए हो जाएगा, ठीक है। Minus two sine A, sine A का गुणा होगा तो क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर ए, क्योंकि दोनों गुणा में है, फिर क्या हो जाएगा, कॉस ए। आप देखिए दोस्तों यहाँ पर टू कॉस क्यूब ए ज्यों का त्यों रहने दीजिए, फिर माइनस कॉस ए को भी ज्यों का त्यों रहने दीजिए, टू को ऐसे लिखे, साइन स्क्वायर ए को लिख सकते हैं one minus cos square A, ठीक है, इंटू क्या, कॉस ए। अब आप सोचोगे साइन स्क्वायर ए को वन माइनस कॉस स्क्वायर क्यों लिखा गया, एक फार्मूला पता होगा sine square theta plus cos square theta बराबर वन। अगर मुझे साइन स्क्वायर निकालना होगा तो हम कॉस स्क्वायर को उस तरफ पंचांतर कर देंगे, तो कॉस स्क्वायर को उस तरफ पंचांतर करेंगे तो one minus cos square theta होगा। तो थीटा की जगह सिर्फ चेंज क्या है, ए, तो इसलिए यहां पर अगर हम साइन स्क्वायर थीटा निकालते हैं तो one minus cos square theta आता है, लेकिन ए के रूप में दिया है तो थीटा की जगह पर हम ए लिख देंगे। क्लियर हो गया, इतना समझ में आ गया। चले अब यहां पे आप देखिए टू कॉस क्यूब ए है तो क्यूब ए लिखिए, फिर माइनस कॉस ए, फिर माइनस टू का अंदर गुणा करिए इधर कॉस का, तो टू एक का टू और कॉस का एक में होगा तो क्या होगा, कॉस ए, फिर माइनस माइनस प्लस टू का कॉस में होगा तो कॉस स्क्वायर है लेकिन कॉस फिर आएगा तो क्यूब हो जाएगा। इतना समझ में आया। देखिए two cos cube A minus cos A और फिर minus two cos A plus two cos cube A, तो two cos cube A two cos cube A जोड़ लीजिए तो कितना हो जाएगा फोर कॉस क्यूब ए, फिर माइनस यहाँ पे टू कॉस ए और माइनस कॉस ए तो कितना हो जाएगा थ्री कॉस ए, क्योंकि माइनस माइनस में दोनों जुड़ जाएंगे। अब आपको पता है कि यहाँ पे कॉस क्यूब ए है, ठीक है, तो कॉस क्यूब ए है, अब इसी का हम मान रख देंगे, तो क्या मान रखेंगे, जो ए बराबर आपने टू एक्स माना है उसी को रख दीजिए, तो फोर क्या हो जाए कॉस क्यूब टू एक्स और माइनस थ्री कॉस ए की जगह पर टू एक्स, ठीक है। अब देखेंगे तो ये फार्मूला बन गया, अगर क्यूब को ऊपर लगा दें जैसे कॉस और टू एक्स, अब इसी का हम क्या लगा दें क्यूब, क्योंकि क्यूब लगा है ना तो क्यूब पूरे पे लगा सकते हैं, फिर माइनस यहाँ पे थ्री है और कॉस टू एक्स बराबर होता है two cos square x minus one, अगर ए होता तो ए लिखते। देखिए यही फार्मूला मैंने यहाँ पे यूज किया है, यहाँ पे cos two x two A बराबर तो टू कॉस स्क्वायर ए, ए की जगह पर एक्स है तो एक्स लगा देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर भी वही फार्मूला लगेगा, कॉस टू एक्स बराबर तो क्या हो जाएगा two cos square x minus one का होल क्यूब माइनस फिर तीन का अंदर गुणा हो जाएगा तीन दूनी छः और यहाँ पे क्या हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स माइनस तीन एक का तीन हो जाएगा, ठीक है। क्लियर हुआ इतना। अब देखिए यहाँ पे ए माइनस बी का होल क्यूब का फार्मूला बन गया, तो आपको पता है ए माइनस बी का होल क्यूब का फार्मूला क्या होता है, पहले होता है ए क्यूब, तो फोर को बाहर लिखिए, अब इसको लिखेंगे हम ए क्यूब, तो ए क्यूब का मतलब क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिए, ए क्यूब का मतलब हो जाएगा टू कॉस स्क्वायर एक्स, तो टू का क्यूब करेंगे एट आएगा और कॉस स्क्वायर है तो तीन दूनी कितना हो जाएगा छः, क्यूब में घात गुणा हो जाता है तो छः एक्स, फिर माइनस क्या होगा बी स्क्वायर बी क्यूब, तो बी क्यूब का मतलब ए का क्यूब एक ही होगा, ठीक है। फिर क्या होगा माइनस टू इस, सॉरी माइनस यहाँ पे थ्री ए स्क्वायर बी, यही होता है ना, तो थ्री है थ्री लिखिए, फिर ए की जगह पर आप क्या लिखोगे, ध्यान दो, टू ए स्क्वायर यानी चार तिहाई कितना हो जाएगा बारह, बारह और बी, बी की जगह पर क्या हो जाएगा दोस्तों वन, और यहाँ पे लिखेंगे कॉस स्क्वायर एक्स, ठीक है। अगर ना समझ में आया तो आप ध्यान दीजिए, मैं फार्मूला यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, ए माइनस बी का होल क्यूब बराबर A cube minus B cube minus three A square और प्लस यहाँ पर हो जाएगा आपका थ्री ए बी स्क्वायर। तो यही फार्मूला होता है, इसी फार्मूले का हम यहाँ पर यूज करेंगे। तो सबसे पहले आप क्या लिखोगे दोस्तों, ए का क्यूब, तो ए का क्यूब मतलब दो का क्यूब आठ और कॉस स्क्वायर है तो स्क्वायर का क्यूब करोगे तो सिक्स में चला जाएगा, क्योंकि दो का गुणा होता है तीन में, घात का घात में गुणा हो जाता है, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा सिक्स एक्स, ठीक है। फिर माइनस बी का क्यूब, बी की जगह पर एक रखोगे तो एक का क्यूब एक ही आएगा, फिर माइनस क्या होगा थ्री ए बी, तो थ्री ए, ए की जगह पर कितना है टू कॉस स्क्वायर एक्स, तो स्क्वायर भी है तो टू का वर्ग कितना हो जाएगा फोर, और कॉस स्क्वायर यहाँ पर है लेकिन स्क्वायर लगेगा तो स्क्वायर स्क्वायर फोर एक्स हो जाएगा, तो यहाँ पर आप कर दीजिए क्या फोर एक्स, ठीक है। उसके बाद फिर क्या होगा, यहां तक तो हो गया, अब बच रहा है plus three A B, three A square B, तो थ्री इंटू ए, ए की जगह पर कितना है टू कॉस स्क्वायर एक्स, फिर इंटू बी का स्क्वायर एक, तो तीन दूनी छः एक का छः, यानी छः कॉस स्क्वायर एक्स यहाँ पे टोटल आएगा। तो यहाँ पे लिख दीजिए छः कॉस स्क्वायर एक्स, पूरा टोटली समझ में आ गया। फिर माइनस कितना है यहाँ पे सिक्स और cos square x minus three, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। चले थोड़ा और आगे हम देख लेते हैं, ठीक है। अब आगे क्या देखना है चले उसको भी बता देते हैं हम आपको। तो करिए क्या, सबसे पहला काम यहाँ पे एट कॉस कितना है सिक्स एक्स, अब कुछ जुड़े घटेगा तो उसको जोड़ घाट भी लीजिएगा, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगा। और जो ये है कहाँ तक आया है, यहाँ सिक्स एक्स के बाद का पहले जो है इसमें ब्रैकेट भी लगाना है आपको, ठीक है। अब हमें लाना है सबसे पहले बत्तीस, तो चार का अंदर गुणा करेंगे तो बत्तीस हो जाएगा, चार अट्ठे बत्तीस, तो यहाँ पर हो गया बत्तीस और क्या है कॉस पावर सिक्स एक्स, तो लिखिए कॉस पावर सिक्स एक्स, ठीक है। अब माइनस एक लास्ट में तो इसको एक में ले जाओ, लास्ट में ले जाओ, ठीक है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको लास्ट में कर लेंगे। फिर उसके बाद क्या है अड़तालीस, तो बारह चौके अड़तालीस, तो माइनस अड़तालीस और क्या कास पावर फोर एक्स है, तो यहाँ पर लिख देंगे हम कास पावर फोर एक्स, ठीक है। उसके बाद यहाँ बच रहा है छः चौके चौबीस, तो यहाँ पर हम करेंगे चौबीस और क्या कॉस स्क्वायर एक्स, ठीक है, और चार एक का चार, अब लास्ट में माइनस चार करिए, फिर बच रहा है क्या, minus six cos square x और माइनस कितना, थ्री। चलिए अब इसको हम कर लेते हैं, तो माइनस थ्री और यहाँ पर दोस्तों चार का गुणा जब हम एक में करेंगे और तो यहाँ पे क्या माइनस चार आएगा, और यहाँ पे कितना माइनस कितना है सिक्स का, और यहाँ पे कहाँ था मैंने यहाँ पे लाया है माइनस माइनस का यहाँ प्लस होता है, यहाँ प्लस करिएगा, ठीक है, तभी कुछ गलती आ रहा, प्लस करिएगा। अब देखिए बत्तीस क्या हो जाएगा, बत्तीस कॉस पावर सिक्स एक्स और माइनस अड़तालीस कॉस पावर फोर एक्स, ठीक है, उसके बाद प्लस, अब यहाँ पे कितना है चौबीस, चौबीस में से छः घटेगा तो बचेगा कितना अट्ठारह कॉस स्क्वायर एक्स, और तीन में से चार में से घटेगा तो बचेगा माइनस एक। तो दोस्तों यही राइट हैंड साइड में लाना था, राइट हैंड साइड आपका आ गया, ठीक है। तो इसका ले लीजिए आप स्क्रीन शॉट। तो दोस्तों समझ में आ गया। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, इस एक्सरसाइज का last question, question number eight. अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट, चलिए हम क्वेश्चन नंबर एट को साइड कर सॉल्व कर लेते हैं लेफ्ट हैंड साइड से। इसका इसमें भी बोला है सिद्ध कीजिए, तो सिद्ध करने के लिए बोला है, तो देखिए पहले क्या बोल रखा है, cos cube alpha minus cos three alpha upon cos alpha plus cos cube alpha plus sine three alpha upon sine alpha equal to three. तो चलिए किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा ध्यान दीजिए। लेफ्ट हैंड साइड से इसको सॉल्व करेंगे तो कॉस क्यूब अल्फा है तो कॉस क्यूब अल्फा लिखिए माइनस कॉस थ्री अल्फा, तो कॉस थ्री ए का फार्मूला क्या होता है, फोर कॉस क्यूब है, तो यहां पर हम लिखेंगे क्या, फोर कॉस क्यूब ए, ए की जगह पर अल्फा, फिर माइनस, लेकिन माइनस पहले से यहां पे था तो अंदर गुणा होता तो क्या हो जाता प्लस, क्या हो जाता थ्री कॉस अल्फा, ठीक है। अब पूरे के अपान आप लिख दोगे कॉस अल्फा, समझ में आया। यही प्रोसेस यहां पर भी होगा। साइन क्यूब अल्फा है तो साइन क्यूब अल्फा को ज्यों का त्यों लिख दो आप, ठीक है, और फिर प्लस साइन थ्री अल्फा, तो साइन थ्री अल्फा की जगह पर लिखेंगे आप थ्री साइन ए, ए की जगह पर अल्फा, फिर माइनस क्या है फोर साइन क्यूब अल्फा, तो क्यूब ए की जगह पर अल्फा अपान नीचे क्या है साइन अल्फा, ठीक है। अब क्या करोगे ध्यान दो, यहां पर थ्री कॉस अल्फा और यहां पे कॉस, देखिए cos cube alpha four cos cube alpha, तो पहले आप थ्री कॉस अल्फा को लिख लीजिए क्योंकि ये प्लस में है, फिर यहाँ फोर में से वन घटेगा बचेगा minus three cos cube, cube है ना तो क्यूब लिखिए, अल्फा है तो अल्फा, ठीक है, अपान में क्या हो जाएगा कॉस अल्फा, ठीक है, और प्लस यहां पर भी देखेंगे आप तो थ्री साइन अल्फा पहले लिख लीजिए आप थ्री साइन अल्फा, और फिर माइनस यहाँ पर चार में से एक घटेगा बचेगा तीन साइन Cube alpha upon sine alpha. अब ऊपर देखिए हमें ये हटाना, हमें देखिए कोई भी अनुपात त्रिकोणमिति का यहाँ पे जो प्रूव्ड करना है नहीं लाना है, बिना अनुपात का होना चाहिए, यानी ये जो अनुपात दिख रहे हैं साइन कॉस के रूप में इसको हटा दीजिए। तो इसके नीचे कॉस है, ऊपर भी कॉस है, तो कॉस को ऊपर कर लो कॉमन, कॉस अल्फा जब ऊपर कॉमन करोगे तो बचेगा थ्री माइनस कॉस तो बाहर हो गया और बचेगा थ्री, कॉस एक कॉमन हुआ, इस क्यूब था तो स्क्वायर अभी बचेगा क्योंकि एक बचेगा, तीन था तो दो बचेगा, ठीक है, और नीचे क्या कॉस अल्फा, और फिर प्लस यहाँ पे साइन अल्फा कॉमन हो जाएगा, तो साइन अल्फा कॉमन करेंगे तो बचेगा three minus three sine square alpha upon क्या साइन अल्फा, ठीक है, sine alpha sine alpha cos alpha cos alpha यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा यहाँ पे क्या दोस्तों three three minus three cos square alpha और प्लस यहाँ पे बच रहा है क्या three minus three sine square alpha. अब थ्री थ्री कितना हो जाएगा सिक्स माइनस यहाँ पे देखेंगे तो बच रहा है थ्री कॉस स्क्वायर अल्फा और minus three sine square alpha. तो ऐसा काम करिए, इसमें थ्री थ्री दोनों में दिख रहा है, कॉमन कर लीजिए माइनस के साथ, तो माइनस के साथ थ्री जब कॉमन करेंगे तो बचेगा क्या कॉस स्क्वायर अल्फा माइनस और प्लस हो जाएगा साइन स्क्वायर अल्फा। आपको पता है sine square theta plus cos square theta बराबर कितना होता है वन, तो सिक्स माइनस थ्री इंटू कितना हो जाएगा वन, तीन एक का तीन यानी छः माइनस तीन बराबर छः में तीन गया कितना आ गया तीन। यही आपको लाना था, प्रूफ यही करना था, राइट हैंड साइड में आपका ये आ जाएगा, ठीक है। तो फटाफट इसको आप लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपने स्क्रीनशॉट ले लिया है और आपका यह एक्सरसाइज हो गया समाप्त, ठीक है। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि इस चैनल पर आपका फ्री में पूरा कोर्स कराया जा रहा है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए हम आपसे मिलते हैं अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।